वो CAA NRC की बात करेंगे, आप electrolbond पर डटे रहना। जब जब सरकार की नीतियों पर बात होती है, सरकार का भंडाफोड़ होता है, तो सरकार किस तरीके से अपना दाव चलती है और जनता को गुमराह करने की कोशिश करती है। सोचिए, कोर्ट की मोहर लग चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई को फटकार लगाई है कि electrolbond यानी चुनावी चंदे का पूरा डेटा तैयार कर कर कहां से कहां तक किस पार्टी को कब तक चंदा मिला, इसकी पूरी तरीके से जानकारी सुप्रीम कोर्ट को दी जाए। अब ऐसे में घबराई हुई है बीजेपी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ही ऐसी सरकार है जो सबसे ज्यादा चुनावी चंदा लेती है। लेकिन सोचिए मुसलमानों पर किस तरीके से गाज गिर गई है। लगातार चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुसलमान ना करे, ऐसा हो ही नहीं सकता। लेकिन सोचिए, नेता वही जो आपके हक अधिकारों पर बात करे, आपके लिए आपके संवैधानिक मूल्यों की, आपके कर्तव्यों पे बात करे और आपके मौलिक अधिकारों को बचाने की कोशिश करे। सुप्रीमो मायावती जी का बहुत ही बड़ा ट्वीट आया, ऐतिहासिक ट्वीट। सोचिए किस तरीके से जब ऐसे में पूरी मीडिया, टीवी, अखबार, सरकार के तमाम विपक्षी नेता, सपोर्टर, विपक्षी नेता मैं इसलिए कह रही हूँ कि विचारधारा से वो लोग पार्टी में अलग, लेकिन जाति से और वैचारिक सहमति से वो कहीं ना कहीं बीजेपी के साथ हैं और कटघरे में खड़ा हो गया है मुसलमान समाज। मुस्लिम समाज को किस तरीके से अपने ही नागरिकता का बार-बार क्यों ही सबूत देना पड़ता है, ये गंभीरता का विषय। आखिर चुनाव से पहले बीजेपी लगातार हिंदू मुसलमान करने में सफल क्यों हो जाती है? सोचिए, धर्म के नाम पे, राजनीति के नाम पे सांप्रदायिक दंगों को किस तरीके से भड़का कर वो चुनाव जीतने में सफल हो जाती है। लेकिन सोचिए, जब ऐसे में तमाम मुस्लिम लोग, मुस्लिम समाज जो है वो राजनेताओं की तरफ मुंह देख रहे हैं, ऐसे में सुप्रीमो मायावती लगातार शोषित, वंचित, हाशिए पे खड़े लोगों की मुख दर्शक बनकर लोगों की आवाज उठाती हैं। और सोचिए किस तरीके से उन्होंने एक बहुत ही ज्यादा भावुक एक ट्वीट किया है जो काफी ज्यादा ऐतिहासिक है। केंद्र सरकार द्वारा नागरिकता संशोधन कानून, जिसको CAA कहा गया है, को अब ठीक चुनाव से पहले लागू करने के बजाय इसको लेकर लोगों में जो संदेह है, कंफ्यूजन है, वह आशंकाएं हैं, उन्हें पूरी तरह से दूर करने के बाद ही कानून को बेहतर तरीके से लागू किया जाना चाहिए था। सोचिए, ऐसे में जब लोगों को किस तरीके से महंगाई, बेरोजगारी से परेशान है और लोग काफ़ी ज़्यादा चिंता है, और ऐसे में बीजेपी को उनके पेपर देखने हैं, बीजेपी को उनको ब-, पूछना है कि आप भैया देश के नागरिक हैं कि नहीं, किस तरीके से ये लोग जो हैं वो कानून का दुरुपयोग करते हैं। और सोचिए, बीजेपी के तो एक सांसद ने, कर्नाटका के जो सांसद है, उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि हमें 400 पार वाली सरकार बनवाई है और हम संविधान को बदल देंगे। संविधान को बदलने वाली मानसिकता से ग्रस्त लोग पार्टी के अंदर, और सोचिए कैसे लोगों के संवैधानिक अधिकारों का हनन हो रहा है, कैसे संवैधानिक अधिकारों को खत्म करने की कोशिश कर रही है बीजेपी। लगातार सुधांशु त्रिवेदी का ट्वीट है, मोदी सरकार ने भारत में CAA लागू कर दिया, ये कानून पड़ोसी देशों में यातनाएं झेल रहा अल्पसंख्यक हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन एवं पारसी समाज के लोगों को नागरिकता प्रदान करेगा। कि आपको खुशी हुई कमेंट में जरूर बत। तो लोग काफी सवाल कर रहे हैं और सोचिए जो लोग नागरिकता देने की बात करें, जो लोग लगातार वीडियो आता है हमारे पास कि किस तरीके से लोगों की बस्तियों को उजाड़ दिया जाता है, अवैध बताकर उनकी कॉलोनियों पर बुलडोजर चलाया जाता है, आखिर उन लोगों को कब घर मिलेगा जो लोग लगातार अपने घरों से बेघर हो गए हैं, जिनके सर पर छत नहीं है, आखिर उनके बारे में सरकार कब सोचेगी। नागरिकता संशोधन को चुनाव से पहले लागू करने से पहले सरकार को लोगों को संदेह, आशंकाओं को पूरी तरह सुलझाने का प्रयास करना चाहिए ताकि ये सामाजिक सहमति के साथ संवैधानीय रूप से लागू हो सके। तो तमाम लोग जो हैं बी बीएसपी पार्टी लगातार आपके संवैधानिक मूल्यों पर बात करती है। लगातार जिस तरीके से आप देखेंगे कि सत्ता परिवर्तन और संविधान बचाओ रैली लगातार आकाश आनंद कर रहे हैं, तमाम लोगों से मिल रहे हैं, और ऐसे में टीवी अखबार जो है वो बीएसपी की खबरों को कैसे नज़रअंदाज कर रहा है। टीवी अखबार लगातार इस पूरी खबर को बड़ा चढ़ाकर दिखा रहा है। सोचिए, उन लोगों के बारे में सोचिए जिन पर ये लागू होगा, उनको उनके प्रति कैसे जागरूकता पैदा की जाए। जो सरकार को चाहिए, सरकार उनके बारे में बिल्कुल भी विचार नहीं करती, विमर्श नहीं करती है। सोचिए, योगी आदित्यनाथ का ट्वीट है, पीड़ित मानवता के कल्याण नागरिकता संशोधन अधिनियम लागू करने का निर्णय ऐतिहासिक है। इसे पाकिस्तान, बांग्लादेश व अफगानिस्तान में मजहबी बर्बरता से पीड़ित अल्पसंख्यक समुदाय के सम्मानजनक जीवन का मार्ग प्रस्त हुआ है। मनुष्यता को मानवता दिलवाने वाला निर्णय प्रधानमंत्री का ये जो निर्णय है, इसका आभार व्यक्त करते हैं। तो लोग लगातार बीजेपी जो समर्थक हैं वो सरकार का इस फैसले का सम्मान करें, लेकिन सोचिए सुप्रीमो मायावती ने मुस्लिम समाज के हक अधिकारों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने सरकार पर निशाना साधा। सरकार से पूछ लिया है कि केंद्र सरकार द्वारा ये जो नागरिकता संशोधन कानून है, आखिर इसके बारे में पहले विचार विमर्श करना चाहिए था, लोगों को बताना चाहिए था, लोगों के अंदर जो कंफ्यूजन है, लोगों के अंदर किसी भी प्रकार की जो आशंका है उसको दूर कर कर वो तमाम तरीके से संतुष्ट हो जाते। उसके बाद ये कानून जो है वो चुनाव के बाद आराम से लागू किया जा सकता था, लेकिन नहीं।
सोचिए किस तरीके से इलेक्ट्रल बॉन्ड जैसे मुद्दे को भटकाने के लिए ये बिल लाया गया, ये कानून को पास किया गया। अब इससे अंदाजा लगाइए कि बीजेपी का जब जब भंडाफोड़ होता है, बीजेपी की करतूतें जब सामने आ जाती है, बीजेपी जब पूरे तरीके से जनता के बीच एक्सपोज हो जाती है, तो किस तरीके से वो अपने ही कानून का दुरुपयोग कर कर जनता के मानव अधिकारों पर कैसे प्रहार करती है, ये काफ़ी ज़्यादा चिंता का विषय। सोचिए अपने ही देश में अपने ही नागरिकों की किस तरीके से हालत कर दी है। इसके साथ साथ दिल्ली के पूर्व सोशल जस्टिस मंत्री राजेंद्र पाल गौतम लगातार इलेक्ट्रल बॉन्ड पर बोल रहे हैं, अपनी बात रख रहे हैं और सरकार से सवाल कर रहे हैं कि आखिर सरकार जो है वो अपने पेपर कब दिखाएगी। धन्यवाद माननीय सर्वोच्च न्यायालय, एसबीआई शर्म करो, अब पता चलेगा किस किस ने सत्ताधारी दलों को कितना कितना चंदा दिया है और बदले में कितना गुना फायदा कमाया है। तो लगातार लोग ईवीएम हटाओ देश बचाओ के खिलाफ, इलेक्ट्रल बॉन्ड के खिलाफ, और सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई को फटकार लगाई है कि आप जल्द से जल्द पूरा डेटा हमारे सामने रखिए कि किस पार्टी को कितनी फंडिंग मिली है। सोचिए इस मुद्दे को दबाने के लिए किस तरीके से ये खबरें चलाई जाती हैं, कैसे इवेंट मैनेजमेंट को बढ़ावा दिया जाता है ताकि लोगों का ध्यान कैसे मुद्दों से भटकाया जाए, किस तरीके से। और ये सोचिए, ये स्क्रीनशॉट आप देखिए, 24 इलेक्शन की खबर खबर को लेके आज तक की ये यूट्यूब चैनल की ये स्क्रीनशॉट देखिए, इलेक्ट्रल बॉन्ड पे कल ही पूरा डेटा दे, सुप्रीम कोर्ट ने मानी एससी की बात। तो इस पे कमेंट जो है वो उसका ऑप्शन बंद कर दिया गया है ताकि लोग क्या-क्या प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं इस पर आप ये ना देख पाएं। तो सोचिए टीवी अखबार अपनी आलोचना सहने से भी कैसे घबरा रहा है, अपनी आलोचना बर्दाश्त नहीं कर रहा है, सरकार अपनी आलोचना बर्दाश्त नहीं कर रही है, मिनिस्ट्री मीडिया में बैठे टीवी अखबार के पत्रकार अपनी आलोचना बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं। और जब इनसे सही बात पूछी जाती है तो वो CAA NRC जैसे कानून को सामने लाकर आपकी रख देती है ताकि आप इलेक्ट्रल बॉन्ड जैसे गंभीर मुद्दों पर बात ना कर पाए। लेकिन बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने लगातार मानव अधिकारों की रक्षा करते हुए हमेशा यही जताया है और यही बताया है कि मानव अधिकारों की अगर हम रक्षा नहीं कर सकते तो उस कानून को लागू कर कर क्या ही होगा। वो कह रहे हैं कि लोगों की जितनी भी आशंका है, लोगों का जितनी भी क्वेश्चन है, लोगों के जितना भी जहन में कंफ्यूजन क्रिएट है, इस कंफ्यूजन को दूर कर कर ही सरकार को ये कानून लागू करना चाहिए था। बीएसपी सुप्रीमो मायावती के इस फैसले पर आपकी क्या प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। क्या वाकई में बीजेपी सरकार ने इलेक्ट्रल बॉन्ड जैसे मुद्दे से भटकाने के लिए आप लोगों का, जनता का ध्यान भटकाकर ऐसे मुद्दों पर लाके खड़ा कर दिया जहां लोगों के जहन में सिर्फ ये आए कि आखिर कहीं हमें तो नहीं निकाल दिया जाएगा, हमारे सर के ऊपर से छत तो नहीं छीन ली जाएगी, क्या हमारे घरों पर बुलडोजर तो नहीं चला दिया जाएगा।
शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।